राजत के राष्टिये अध्यक्ष वपुर्व मुख्यमंत्री बिहार लालू यादब के अच्छे स्वास्त के लिए आज पटना साहिब बिधान सभा के राजत कारकरताओं ने छोटी पटन देवी सक्ति पीठ मंदिर में महा आरती का आयोजन किया राहुल यादब सहित अन राजत कारकरता मौजूद रहे हैं इन लोगों ने इस महा आरती के दोरान माता पटनेस बरीक से लालू यादब के अच्छे स्वास्त की कामना किया साथ ही राजत के महा नगर सचीव राहुल यादब ने कहा कि गरीबों के मसीहा लालू जी जल्द स्वस्त होकर हम सभी के बीच आकर बिहार बासियों की सेवा करेंगे बता दें कि लालू यादब पिछले तीन दिनों से आईसियों में भरती हैं लेकिन उनकी हालत में कोई सुधार नहीं हुआ है जिसके बाद आज उन्हें एर एम्बुलेंस की सहायता से दिल्ली एमस रेफर किया जा रहा है थोड़ी देर में लालू यादब दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे होका बुरा हाथ्सा हुआ है घर में जूंग है और वो इलाजरत है मुझे माता रामी और ठासी की सुनात दोनों की बहुत बिश्बास है कि वो जल्दी स्वस्थोटर लोटेंगे जूकि लालू लाल है माटिका ओटिसी से भुटने वाला नहीं है वो बहुत से लड़के आ हैं जल्दी आएंगे आपकर नाम चंदर नरायन यादव पटना जिला उपाधियर जी आटनी शेडाल से अज्यादर जी के परसों हमें वो घर मेंगें उनके सीडियों से वो गिर गये थे और उनके दाहिने कंदेर सेक्टर हुआ था और और कल उनके स्वास और ज्यादा ख और कि जल्द से बस जल्द स्वर्ष्ट होके हम लोग बीच आएं और बिहार को अफिर से नय बिहार देने काम करें और जल्द से जल्द उनकी स्वास पने उत्तम कामना करते हैं माता ऐसे ही मनु कामना मानते हैं कि वो जल्द से जल्द स्वर्ष्ट हो और बापास घर के हैं झाल झाल